JTC Holidays प्रस्तुत करता है Dubai Virtaul Tour. दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बुर्ज खलीफा में Dubai escape from the observation deck के कैप्टिवेटिंग दृश्य देखें। भगवान शिव और भगवान कृष्ण को समर्पित दुबई में हिंदू मंदिर हिंदू धर्म के अनुयायियों के लिए एक पवित्र केंद्र है। दुबई मॉल के भीतर खुलने वाली विलासिता का अन्वेषण करें, जो संयुक्त अरब अमीरात में सबसे बड़ा शॉपिंग मॉल है। धो क्रूज से समुद्र तट के मंत्रमुग्ध कर देने वाले दृश्यों के साथ अरब रातों के आकर्षक स्पर्श का अनुभव करें। लाहब रेगिस्तान में एक रेगिस्तानी सफारी के उल्लेखनीय अनुभव का आनंद लें और दुबई के रेत के टीलों से गुजरते हुए एड्रेनालाइन की भीड़ को महसूस करें। रात में दुबई क्रीक में टहलें, जो शहर के सबसे आकर्षक सैरगाहों में से एक है और दुबई के शीर्ष आकर्षणों में से एक है। बुर्ज अल अरब दुबई का सबसे आलीशान hotel है, जिसके अंदरूनी हिस्से को 24 कैरेट सोने से अलंकृत किया गया है। जुमराह मस्जिद को संयुक्त अरब अमीरात की सबसे आश्चर्यजनक मस्जिदों में से एक माना जाता है। दुबई के सबसे बड़े सार्वजनिक समुद्र तट जुमराह बीच की शानदार सफेद रेत पर एक दिन बिताएं। अटलांटिस पाम hotel प्रतिष्ठित पाम द्वीप पर स्थित है और एक विश्व प्रसिद्ध रिजॉर्ट है जो विलासिता और मनोरंजन प्रदान करता है। शेख जायद मस्जिद के विशेष दर्शनीय स्थलों की यात्रा का आनंद लें जो आपको अबू धाबी के आकर्षक आकर्षण तक ले जाती है। अमीरात पैलेस आलीशान अंदरूनी हिस्से को सोने, क्रिस्टल और संगमरमर के पैटर्न से सजाया गया है, जो स्वारोवस्की झूमर से सजे हैं, जो उन्हें आंखों के लिए एक दृश्य उपचार बनाते हैं। अबू धाबी के ब्रेकवाटर के ठीक बगल में स्थित हेरिटेज विलेज सबसे महत्वपूर्ण परियोजनाओं में से एक है जिसे उन्नीस सौ सत्तानवे में बनाया गया था। दुनिया के सबसे बड़े और सबसे ऊंचे ऑब्जर्वेशन व्हील एन दुबई की सवारी करें, जो जमीन से 250 मीटर की ऊंचाई तक जाता है। लूव म्यूजियम में विशाल गुंबद के माध्यम से छनती सूरज की रोशनी के अद्भुत नज़ारे को निहारें, जिससे 7,800 से अधिक तारों का एक पैटर्न बनता है जिसे प्रकाश की वर्षा के रूप में जाना जाता है। फरारी वर्ल्ड में एक रोमांचक दिन बिताएं, जो दुनिया का एकमात्र फरारी थीम वाला एडवेंचर पार्क है।
दुनिया के सबसे बड़े और सबसे आश्चर्यजनक इंडोर थीम पार्कों में से एक की खोज करें, Warner Brothers World Abu Dhabi. Dubai aquarium में पानी के भीतर सुरंगों के माध्यम से टहलें, हजारों समुद्री प्रजातियों के लिए विस्तृत पानी के नीचे ब्रह्मांड घर। तीस से अधिक पानी की स्लाइडों के साथ एक्वावेंचर वाटर पार्क दुबई के पर्यटकों को अवश्य ही जाना चाहिए। यूएई के इस खूबसूरत शहर में द लॉस्ट चैम्बर्स एक्वेरियम में उत्तम समुद्री जीवन और समुद्री जीवों के असंख्य का अन्वेषण करें। फ्लाइंग कप में जमीन से 40 मीटर की ऊंचाई पर खाने के अनोखे अनुभव के लिए खुद को तैयार करें। ब्लू वाटर्स आइलैंड आपको यहाँ के सभी पर्यटक आकर्षणों में सबसे प्रतिष्ठित, जो कि एन दुबई है, पर जाकर द्वीपों के अपने दौरे की शुरुआत करनी चाहिए। मॉल ऑफ एमिरेट्स में स्थित एक विशाल स्की रिजॉर्ट स्की दुबई में ब्लेजिंग दुबई गर्मी से बचें। दुबई फ्रेम एक प्रतिष्ठित फ्रेम जैसी संरचना है जो नए और पुराने दुबई के लुभावने दृश्य प्रस्तुत करती है। ये है म्यूजियम ऑफ फ्यूचर, यानी भविष्य का अजायब घर। इस इमारत का फ्रेमवर्क आयताकार 2400 स्टील की छड़ों से तैयार किया गया था। दुबई मिरेकल गार्डन में 150 मिलियन से अधिक फूलों के सुंदर प्रदर्शन की प्रशंसा करें। दुबई ग्लोबल विलेज मनोरंजन, खरीदारी के साथ साथ विभिन्न देशों के साथ भोजन करने के लिए एक स्थान है, जिसमें विभिन्न अनुभव प्रदान करने वाले मंडप स्थापित किए जाते हैं। पाम जुमराह द्वीपों की वास्तुकला की प्रशंसा करें, जो सचमुच एक ताड़ के पेड़ के आकार के हैं और दुबई के पर्यटन स्थलों में से एक हैं। दुबई के सबसे बड़े इंडोर मनोरंजन park IMG Worlds of Adventure में कई थीम वाले क्षेत्रों का अन्वेषण करें, जहां 22 से अधिक सवारी और रोमांचकारी आकर्षण हैं। डॉल्फिन शो में एक जीवंत प्रदर्शन में फर सील और डॉल्फिन को एक साथ आते हुए देखें। दुबई गार्डन ग्लो में कला और प्रौद्योगिकी के एक साथ आने का गवाह बने। यह एक विशेष थीम पार्क है जो रात में चमकने वाले आकर्षणों के साथ है। वीआर पार्क में सभी संवर्धित वास्तविकता आधारित गेम परिदृश्यों का अन्वेषण करें, जो दुबई में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगहों में से एक है।
बॉलीवुड पार्क का भ्रमण करें, जो पूरी तरह से भारतीय फिल्मों को समर्पित दुनिया का पहला मनोरंजन पार्क है। वाइल्ड वाडी में 30 रोमांचकारी सवारी और आकर्षण में से चुनें, जो सभी सिनाबाद और जोहा की पौराणिक कहानियों के आसपास हैं। बच्चों के लिए स्वर्ग, किड्जानिया दुबई बच्चों के लिए पर्याप्त भूमिका निभाने वाले उपक्रमों के साथ दुबई के शीर्ष पर्यटन स्थलों में से एक बन गया है जहां वे मज़े के साथ सीख सकते हैं। मोशनगेट दुबई में घूमने के लिए मज़ेदार जगहों में से एक है जो हॉलीवुड से प्रेरित एक थीम पार्क है। एक स्पष्ट आकाश के बीच में एक वास्तविक विमान से कूदे बिना आईफ्लाई दुबई में एक अंतर के साथ स्काईडाइविंग का अनुभव करें। लेगोलैंड वाटर पार्क दुबई के उन आकर्षणों में से एक है जो अडल्ट्स को भी लेगोस के साथ खेलने के अपने बचपन के दिनों को फिर से देखने की अनुमति देता है। दुनिया भर के हर प्रकृति और पशु प्रेमियों को एक जगह लाने के उद्देश्य से दुबई दुबई के प्रमुख पर्यटन स्थलों में से एक, द ग्रीन प्लेनेट के साथ आया है। अगर दुबई में गर्मी आपके बस की बात नहीं है, तो ड्रीमलैंड एक्वा पार्क में पानी में रहें, जो पानी के प्रेमियों के लिए स्वर्ग है। अपनी आंखों को भ्रम के संग्रहालय से छलने दें क्योंकि यह आपको एक पावर पैक मनोरंजन यात्रा पर ले जाएगा। डाउनटाउन दुबई में स्थित दुबई ओपेरा दुबई में संस्कृति और अभिव्यक्तियों का शानदार केंद्र है और ओपेरा जिले का जगमगाता मोती है। The mall of the Emirates की स्थापना वर्ष 2005 में हुई थी और दुबई मॉल के बाद दुबई में यह दूसरा सबसे बड़ा शॉपिंग सेंटर है। समुद्र तट हर साल हजारों पर्यटकों को देखता है, जो विशेष रूप से पानी के खेल का आनंद लेने और पतंगबाजी में भाग लेने के लिए इस समुद्र तट पर जाते हैं। दी ऑरा स्काई पूल यह दुनिया का सबसे ऊंचा इन्फिनिटी पूल है और दुबई के क्षितिज का 350 डिग्री दृश्य प्रस्तुत करता है। गुरु नानक दरबार एक समर्पित पूजा स्थल के लिए सिख समुदाय की मांग में बनाया गया है। किसी ऐसे व्यक्ति के लिए जो आराम से दुबई जा रहा है और उसके पास काफ़ी समय है, तो आप दुबई पोलो और इक्वेस्ट्रियन क्लब में एक अद्भुत समय बिता सकते हैं। अल फहीदी हिस्टोरिकल नेबरहुड, जिसे अल बस्ताकिया के नाम से भी जाना जाता है, एक पुराना खंडहर योग्य शहर है जो संस्कृति प्रेमियों को एक बढ़िया चक्कर में भेज देगा। अल शिंदाघा के इलाके में स्थित यह ऐतिहासिक इमारत अमीरात के पुराने समय के शासकों में से एक का पूर्व आवासीय घर है। दुबई के प्रसिद्ध आकर्षणों की विस्तृत सूची में एक नई जोड़ी गई मज़ेदार जगह और साहसिक गतिविधि स्काई व्यू दुबई है।
Dubai desert conservation reserve Dubai सरकार की एक पहल है जो आपको दुबई के रेगिस्तान में कैंपिंग करने और रात के सितारों की कंपनी में भोजन करने की अनुमति देता है। दुबई म्यूजियम यह दुबई की सबसे पुरानी इमारतों में से एक है। इसकी शुरुआत 1971 में दुबई के तत्कालीन शासक ने की थी। चाहे आप इतिहास के शौकीन हो या केवल इतिहास में रुचि रखने वाले यात्री, यात्रा करने के लिए एतिहाद म्यूजियम से बेहतर कोई जगह नहीं हो सकती है। अटलांटिस में डॉल्फिन बे दुबई में घूमने के लिए सबसे उल्लेखनीय स्थानों में से एक है। बुर दुबई विलेज, जिसे दुबई हेरिटेज विलेज के रूप में भी जाना जाता है, दुबई क्रीक के मुहाने के पास स्थित है जो पर्यटकों को समय पर वापस ले जाता है। चिल्ड्रन सिटी में दैनिक शैक्षिकी कार्यशालाएं, कहानी कार्यक्रम, प्रतियोगिताएं, थिएटर और इसका इंटरैक्टिव लर्निंग में छह साल से कम उम्र के बच्चों को शामिल करने के लिए एक टॉडलर्स एरिया भी है। दुबई और वहां के लोगों के इतिहास में एक महत्वपूर्ण स्थान, सफ़ा पार्क वर्षों से कई पुनर्विकास से गुजर रहा है। दुबई के घंटाघर की स्पष्ट परिभाषा कहीं भी प्रकाशित नहीं हुई है, लेकिन यह दुबई के प्रमुख स्थलों में से एक है। दुबई में अल क्वोज के औद्योगिक क्षेत्र में गोदामों को समायोजित करने वाला एक औद्योगिक परिसर अल्सका एवेन्यू है। अमीरात टावर दुबई में देखने के लिए सबसे आश्चर्यजनक जगहों में से एक है। 400 सुइट और कमरे हैं और लगभग 13 नाइट क्लब और खाने के उपक्रमों का घर है। खरीदारी करना मज़ेदार है, लेकिन इब्न बतूता मॉल अपनी मंत्रमुग्ध कर देने वाली वास्तुकला और खरीदने के लिए भरपूर चीज़ों के साथ इसे एक सुंदर अनुभव भी बनाता है। दुबई में घूमने के स्थानों में एक और दुबई बटरफ्लाई गार्डन है जो पंद्रह हजार से अधिक तितलियों और जीवंत रंग के फूलों को प्रदर्शित करता है जो आपके दिल को सुंदरता से पिघला देंगे। उम सुकीम समुद्र तट के रूप में प्रसिद्ध सनसेट बीच नारियल के खांचे के निशान के साथ धनुषाकार है और आराम करने के लिए एक महान स्थान है। दुबई के पहले पूरी तरह से एकीकृत मनोरंजन और मोटरस्पोर्ट क्षेत्र के रूप में जाना जाता है, ऑटोड्रोम दुबई में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगहों में से एक है।
एक पेचदार की तरह आकार, सियान टॉवर एक लग्जरी अपार्टमेंट है और हर मंजिल में एक ही वास्तुकला योजना है। दुबई डिज़ाइन डिस्ट्रिक्ट यह दुबई में मनोरंजक पर्यटक आकर्षणों की सूची में अपना स्थान रखता है और अपने वैश्विक और डिज़ाइन उत्सवों के लिए प्रसिद्ध है। दुबई में घूमने के लिए सबसे शांत जगहों में से एक अल ममजार बीच पार्क है जो यात्रियों के लिए एक छिपा हुआ गहना है। दुबई में घूमने के स्थानों में एक और जुमरा बीच रेसिडेंस है जो एक वेवफ्रंट स्ट्रिप है और वॉक जेबीआर के रूप में प्रसिद्ध है। जगमगाती सुनहरी रेत के साथ डूबते सूरज को देखें और अजूर बीच पर आराम करें। सीक्रेट बीच के रूप में प्रसिद्ध अल सुफौह बीच दुबई में घूमने के लिए सबसे प्रभावशाली जगहों में से एक है। दुबई के आकर्षक क्षितिज के करीब स्थित अल कुद्र लेक दुबई में घूमने के लिए सबसे दिलचस्प जगहों में से एक है। दुबई कॉफ़ी संग्रहालय को दुबई में पर्यटकों के आकर्षण की अपनी सूची में शामिल करें क्योंकि यह एक ऐसा स्थान है जो कॉफ़ी पर सभी संस्कृतियों को एक साथ लाता है। अपने परिवार के साथ ओली ओली जाएं क्योंकि इसमें आठ अलग अलग दीर्घाएं हैं जो दो मंजिलों में फैली हुई हैं। यदि आप एक कला प्रेमी हैं तो दुबई में सबसे क्लासिक पर्यटन स्थलों में से एक अल जाबे गैलरी है जिसमें प्राचीन वस्तुओं, कलाओं और विशिष्ट शिल्पों का एक आकर्षक संग्रह है जो आपके दिल को पिघला देगा। JTC Holidays Private Limited, Rajkot. Contact nine six eight seven eight nine five thousand या नौ दो दो सात छः शून्य शून्य आठ नौ शून्य।